हलो गाइस, वेलकम टू अटो अडवाइस, आज के इस वीडियो में पर्फ्यूम्स के बारे में बात करेंगे, तो ये कोई स्पॉंसर वीडियो नहीं है, इन पर्फ्यूम्स को मैं लगबग पिछले एक साल से यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे लगा कि इन पर वीडियो भी कर सकते हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, तो जो सबसे पहला पर्फ्यूम है, वो है ग्लैड कंपनी का लेमन फ्लेवर का, ये लगबग मैंने एक साल पहले लिया था, और ये 30 से 35 दिन अराम से चल जाता है, इसके अंदर आपको जेल मिलता है, और इसका ओपन मे के असपा से मुझे मिल गया था, और एक बात मुझे इसके बारे में अच्छी नहीं लगी है, वो है इसका कलर काफी ब्राइट कलर में आता है, और काफी अटपटा लगता है अपके कार के डैशबोर्ड पे, अगर इसका कलर ब्लैक, सिल्वर या गोल्डन होता, तो फिर भ के बारे में सबसे अच्छी है, वो है इसकी फ्रेग्रेंस, इस से बड़िया फ्रेग्रेंस मैंने आज तक किसी भी कार पर्फ्यूम में नहीं देखी, हाला कि जो इसके बारे में बुरी बात है, सेम वही, देखने में यतना अच्छा नहीं लगता, डैशबोर्ड पे काफी चीफ फील होता है इसके बाद आता है एर प्रो कंपनी का माइक वाला पर्फ्यूम ये लगबग आपने बहुत से गाड़ियों में लगावा देखा होगा इसकी फ्रेग्रेंस काफी जाता अची है और इसका लुक भी काफी अमेजिंग है ये लगबग आपको 500 की प्राइस रेंज में मिल जाएगा अगर आप इसे ओपन करेंगे तो इसके अंदर आपको इस तरह का एक प्लास्टिक का टुकड़ा मिलेगा जहां पर इसकी फ्रेग्रेंस टोर होती है साथ ही में आपको एक रिफिल पैक भी इसके साथ मिलता है जब भी आपको लगे कि इसकी फ्रेग्रेंस कम हो गई है तब आप इसमें रिफिल कर सकते हैं इसकी सबसे अच्छी बात लगी है कि एक तो देखने में अच्छा है काफी लोग मेरी गाड़ी में बैठते हैं तो मुझसे पूछते हैं कि ये किस कंपनी का है आपने कहां से लिया देखने में काफी अच्छा लगता है फ्रेग्रेंस भी अच्छी है बट इसके बारे में एक बुरी बात भी मैं आपको बता दू इसकी fragrance काफी जल्दी कम हो जाती है जब मैंने इसे लगाया था दो दस से पंदरा दिन के अंदर ही मुझे बार बार refill करना पड़ा क्योंकि इसमें कोई lock mechanism नहीं है इस वज़े से इसकी fragrance काफी जल्दी खतम हो जाती है इसके बाद मैंने purchase किया था air pro का sphere जिसके अंदर gel आता है और इसमें आपको complete lock mechanism मिल जाएगा जब आप काड़े को use नहीं करते तो आप इसे lock करके भी रख सकते हैं जिससे जो gel है वो store रहेगा और जादा लंबे समय तक चलेगा ये लगबग मुझे 370 रुपे के आसपास पड़ा था description में लिंक है सभी का आप चेक कर सकते हैं जिसका भी आपको price चेक करना हो तो look में मुझे ये वाला सबसे ज़्यादा premium लगा है देखने में काफी ज़्यादा amazing लगता है ये भी लगबग एक महीने के असपास चल जाता है और इसमें आपको luxury fragrance देखने को मिलेगी इसके बाद मैंने purchase किया था Watsas company का air AC vent में लगने वाला ये perfume देखने में तो बहुत चोटा है बड़ इसकी fragrance काफी ज़्यादा अच्छी है यहाँ पर इसमें आपको mechanism मिल जाता है जिससे आप इसके level को कम और जादा भी कर सकते हैं वहीं सबसे अच्छी बात जो है वो है इसके साथ आपको 5 अलग-अलग flavor के pouch मिल जाएंगे जो लग-बग एक pouch एक महीने अराम से चल जाएगा तो यह उन लोगों के लिए बहुत बेटर है जो बड़े-बड़े perfume dashboard पे नहीं रखना चाते तो यह छोटा सा perfume आपके car के AC vent में लग जाएगा जो कि आपको बिलकुल भी irritate नहीं करेगा और जब भी आपको उसकी fragrance कम लगे तो आप इसका दूसरे flavor का pouch खोल कर उसमें जो आपको refill मिलता है वो इसमें डाल सकते हैं दोस्तो यह fragrance, look और usability के मामने में सबसे अच्छा है इसलिए मैंने इसे number one पे रखा है मैं इसे लगबग 3 महिने से use कर रहा हूँ और जब भी मैं car का door open करता हूँ मुझे काफी must fragrance आती है तो नीचे comment box में बताइएगा कि आपको इन सब में से कौन सा perfume सबसे बेटर लगा है दोस्तो डिस्क्रिप्शन में जो link है उसे चेक करना बिलकूल मत भूलना और वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे like भी कर दो ऐसे ही car से related वीडियो देखने के लिए इस channel को subscribe करना तो बनता है